ऐसा है चनी जी के इस बार एक तो मैं जन्माष्टमी के इस पावन पवित्र पर्व पर सभी पुंछ वासियों को एवं सभी देशवासियों को जिला सनातन धर्म सभा पुंछ की ओर से हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। ऐसा है कि इस कोविड महामारी को देखते हुए जो जन्माष्टमी का पर्व है, इस बार जिला पुंछ में सिर्फ जो हमारे धार्मिक स्थान हैं उन्हीं के अंदर जो है मनाया जाएगा और बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाएगा। देखिए, पिछले दो साल से जब ये कोविड की महामारी शुरू हुई है, हमारे जितने भी त्यौहार थे, चाहे वो रामनवमी का पर्व था, श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व था, दशहरे का पर्व था, सभी पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पाबंदी लगा के रखी है। इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इस बार भी जो कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व रहेगा, जो गवर्नमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एस ओ पीज़ हैं उनका पूरा पालन किया जाएगा। कोविड महामारी को देखते हुए जो भी भक्तजन जिस जगह पे भी आएँ, मंदिर में आएंगे या जो भी पूजा अर्चना करेंगे, वो मास्क पहनकर और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए ही इस मंदिरों में आएँ और इस पर्व को हर्षोल्लास के साथ मनाएं। देखिए, पिछले एक हफ्ते से गीता भवन के परिसर के अंदर जो है वो कथा का आयोजन किया गया है। शाम को श्रद्धालुजन आते हैं, लेकिन मास्क का पूरा पालन करते हैं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए ही गीता भवन के परिसर पुंछ के अंदर वो पहुंच रहे हैं। और जब तीस तारीख सोमवार को जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाएगा, मैं सभी पुंछ वासियों से ये बात कहूँगा कि वो गीता भवन में आएँ। दिन के तीन बजे से लेकर पाँच बजे तक वहाँ भजन कीर्तन एवं प्रवचन का कार्यक्रम रहेगा और रात को नौ से लेकर दस बजे तक भी कार्यक्रम रहेगा, जहाँ पे जो श्रीमद् भागवत कथा शुरू की है उसका भी भोग पड़ेगा और रात को कृष्ण भगवान जी के जन्म उत्सव का भी कार्यक्रम जो रहेगा। इसलिए जितने भी पुंछ जिला के अंदर हमारे धार्मिक स्थान हैं, वहाँ के जो भी अध्यक्ष हैं, मैंने उन सब से, मेरी उनसे बात हुई, मैंने उनसे भी कहा कि आप अपने धार्मिक स्थानों के अंदर ही पर्व मनाएं और सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन रखते हुए ही पर्व मनाएं। देखिए, खासकर जब ये गीता भवन के अंदर कृष्ण जन्माष्टमी की शोभा यात्रा निकलती निकलती थी, इसमें हज़ारों लोग शामिल हुआ करते थे और पूरे शहर की परिक्रमा करके वापस गीता भवन के अंदर ही आके ये शोभा यात्रा ख़त्म होती थी। लेकिन इस बार शोभा यात्रा जो है वो नहीं रहेगी। जो हमारे धार्मिक स्थान है, जहाँ जहाँ पे भी जिला पुंछ के अंदर धार्मिक स्थानों के अंदर ही ये पर्व जो है वो मनाया जाएगा और भगवान का जन्म उत्सव भी मनाया जाएगा और जो कथा है हमारी उसका भी भोग पड़ेगा। मैं सभी पुंछवासियों से ये निवेदन करूंगा कि कोविड महामारी को ध्यान में रखते हुए, गवर्नमेंट की एस ओ पीज़ का पालन करते हुए ही हम जो भी।